गुजिया होली की शान और जान होती है। गुजिया के बिना जो है होली अधूरी मानी जाती है। तो आज चलिए बनाते हैं डिजाइनर गुजिया बिना सूजी बिना मावा के। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। नमस्कार, Rani kitchen में स्वागत है। तो यहाँ पे हमने लिया है चार चम्मच बेसन। तो सबसे पहले बेसन को थोड़ा सा हम भून लेंगे, बिना तेल घी डाले। इसको थोड़ा देर जब तक इसमें से अच्छी खुशबू ना आने लगे तब तक हमें इसको भूनना है। तो ये देखिए बेसन भून गया है, तो इसको साइड में कर देते हैं। और यहाँ पे हमने आधा कप मैदा और आधा कप गेहूं का आटा लिया है। इसमें डाल देते हैं देसी घी। तो हमने यहाँ पे पाँच चम्मच देसी घी का इस्तेमाल किया है। तो आप चाहें तो केवल मैदा से भी बना सकते हैं इस गुजिया को, या तो आप केवल गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं, या दोनों जने जैसे मैंने मिक्स करके लिया है वैसे आप ले सकते हैं। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका हमें आटा लगा कर तैयार कर लेना है। तो आटा न ज़्यादा सॉफ्ट रहेगा और न ज़्यादा कड़ा रहेगा, मीडियम साइज़ का आटा हम तैयार करेंगे। पूड़ी से थोड़ा सा टाइट आटा रहेगा इसका। तो ये देखिए हमने आटा लगा करके तैयार कर लिया है। अच्छे से इसको मसल मसल कर हमने इसको तैयार किया है, क्योंकि मैदा होता है फ्रेंड्स तो थोड़ा सा इसको ज़्यादा से ज़्यादा सानना ज़रूरी होता है। यहाँ पे हमने जो बेसन लिया था थोड़ा सा ठंडा हो गया है, तो इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल देते हैं। तो कोई भी मन मन पसंद अपने ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। यहाँ पे हमने घर पे ही एक कप दूध को इस तरह से भून करके खोया बना दिया है। तो इसको डाल देंगे और अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर देना है। और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा चीनी। चीनी की जगह आप गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर जो लोग चीनी खाना पसंद नहीं करते हैं इसकी जगह पर आप गुड़ भी डाल सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे तक मिलने तक मिला लेना है। तो ये देखिए मिश्रण बिल्कुल रेडी है। ये देखिए बिल्कुल बढ़िया बन के तैयार हुआ है। और यहाँ पे जो आटा है इसको थोड़ा सा फिर से चिकना कर लेंगे मसल मसल कर, और इसकी छोटी छोटी हमें लोई तोड़ लेना है। तो आज मैं आपको गुजिया जो है बिना बेले बताऊंगी, इसको भी बिल्कुल भी बेलना नहीं है। बिल्कुल आसान तरीके से आप घर पर इस होली गुजिया बना करके तैयार कर सकते हैं। तो देखिए हमने लोई काट ली है। लोई को थोड़ा सा इस तरह से चिकना कर लेना है दबा दबा करके, और इसकी सारी लोई हमें बना करके तैयार कर लेना है। बिल्कुल आसान तरीका है। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो यहाँ पे सूखा मैदा थोड़ा सा हमने छिड़क दिया है। यहाँ पे लिया है जाली वाली छन्नी। इस तरह से थोड़ा सा डिजाइनर हम बनाएंगे गुजिया। तो इस तरह से चिपटा करते जाएंगे और इस तरह से बना करके हमें तैयार कर लेना है। जैसे देखिए मैं दबा दबा कर इसको बना रही हूँ। अब इसको नीचे रखेंगे और इसमें जो हमने स्टफिंग तैयार की है इसको डाल देंगे बेसन की और अच्छे तरीके से इसको ऊपर से दबा करके बंद कर देना है। तो मैं दो तरीके से इसको बनाऊंगी, तो आप दोनों तरीका ज़रूर देखें, आपको काफ़ी पसंद आएगा। और डिज़ाइन वाली गुजिया आप इस तरह से बिना बेले फटाफट से बना करके तैयार कर सकते हैं। तो फोक से थोड़ा सा इस तरह से हमने दबा दिया है ताकि जब हम तेल में फ्राई करें तो ये खुले ना। तो देखिए इस तरह से आप हाथों से थोड़ा सा पूड़ी की तरह बना बढ़ा कर भी इसको इस तरह से डिज़ाइन बना सकते हैं। इस तरह से ज़्यादा इजी होगा। तो ये देखिए हमने इस तरह से तैयार कर लिया है। अब इसके ऊपर से जो फिलिंग हमने तैयार की है इसके ऊपर से लगा देंगे और इसको फॉक से हम इस तरह से दबा देंगे। बिल्कुल है ना इजी तरीका। तो आप भी इस तरह से ज़रूर ट्राई करें। इस होली आप इस तरह से झटपट से गुजिया बना करके बिना मेहनत के तैयार कर सकते हैं। तो एक और आपको दिखा दे रही हूँ तरीका जिससे आप इसको भी आसानी से बना सकते हैं। जैसे गुजिया का सांचा होता है बिल्कुल उस तरह से। तो इस तरह से थोड़ा सा पानी लगा लेंगे इस पर और अंदर फिलिंग भर लेंगे और इस तरह से लगा करके चारों तरफ से अच्छे से इसको दबा देना है ताकि तेल में फ्राई करते समय गुजिया खुले ना और बिल्कुल करारी बने। तो ये देखिए हमने अच्छे तरीके से इसको बंद कर दिया है और फोक से दबा देंगे। तो दोनों तरफ से इसको डिज़ाइन कर देंगे उलट पलट कर। ये देखिए हमने इसको डिज़ाइन बना दिया है, काफ़ी बढ़िया देखने में भी लग रहा है। तो ये देखिए तैयार हो गया, इसको फ्राई कर लेते हैं। तो सारे गुजिया को हमने बना करके इस तरह से तैयार कर लेना है। बिल्कुल अलग तरीका है। तो आप सादा गुजिया तो बनाते ही हैं फ्रेंड, थोड़ा सा डिजाइनर गुजिया भी बनाना इस तरह से आसान होगा आपके लिए। तो ये देखिए सारा गुजिया हमने बना करके इसी तरह से तैयार कर लिया है। इसको फ्राई कर लेते हैं। तो इधर तेल गरम हो गया है, आप इसे देसी घी में भी फ्राई कर सकते हैं। तो एक एक गुजिया को तेल में इस तरह से डालते जाना है। तो गैस का फ्लेम मीडियम पे रखेंगे और तेल को अच्छा गरम कर लेंगे। इसके बाद हम गुजिया डालेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम पे कर देंगे। तो ये देखिए हमने गुजिया को डाल दिया है। थोड़ी देर सिकने के बाद गैस का फ्लेम लो पे कर देंगे और धीमी आंच पर ही इसको पकने देंगे। ज़्यादा तेज़ आंच नहीं करना है तो गुजिया जो है ऊपर से जल जाएगा और अंदर से बिल्कुल कच्चा रह जाएगा। तो इस बात का ध्यान रखें फ्रेंड्स, गुजिया जो है धीमी आंच पर ही तलना है। तो ये देखिए थोड़ा सा नीचे से सीख गया है तो इसको पलट देते हैं। तो आप चम्मच, फॉग या जो भी आप छानने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं उससे आप इसको पलट दें।
और ये देखिए गुजिया का कलर काफ़ी बढ़िया आया है। तो देखिए अच्छे से फ्राई हो गया है तो इसको निकाल लेते हैं। ज़्यादा घी तेल भी नहीं लगता है फ्रेंड्स, और कम घी तेल में आप इस तरह से आसान तरीके से गुजिया बना सकते हैं। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा कलर आया, डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छे से उभर कर आया है इसमें। तो इस तरह से सारी गुजिया को हमें बना करके तैयार कर लेना है। ये देखिए बिल्कुल क्रिस्पी बना है, बहुत ही खस्ता भी बना है फ्रेंड्स। तो बाकी का गुजिया जो है, एक और डिज़ाइन वाला गुजिया आपको दिखा दे रही हूँ फ्राई करके। तो ये देखिए बिल्कुल खुलने का डर नहीं है। अगर आप सांचे से गुजिया बनाते हैं फ्रेंड्स तो उसका खुलने का डर रहता है, पर ये डिजाइनर गुजिया जैसे मन वैसे आप इसको फ्राई करें, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा तेल में जाने के बाद। तो आटा आपको बिल्कुल ज़्यादा टाइट न ज़्यादा नरम लगाना है, मीडियम साइज़ का आटा लगाना है, जैसे हमने लगा करके तैयार किया है। देखिए ये भी गुजिया बिल्कुल तैयार हो गया है, काफ़ी अच्छा डिज़ाइन उभर करके आया है और देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। तो ये देखिए हमने सारे गुजिया को बना करके तैयार कर लिया है। काफ़ी टेस्टी और काफ़ी बढ़िया गुजिया बना है। तो आप भी इस होली इस तरह से ज़रूर गुजिया बनाइए। मैं आपको एक तोड़ के दिखा दे रही हूँ। ये देखिए बिल्कुल अंदर से एकदम ऊपर से क्रिस्प और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट बना है। और जो देसी घी का हमने मोयन दिया है उसकी वजह से गुजिया काफ़ी हेल्दी बना है। तो आप इस होली बिना मावा बिना सूजी का इस तरह से गुजिया ज़रूर घर ट्राई करिए। वीडियो आपको कैसा लगा comment में ज़रूर बताइए। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।